Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी TYBCom class semester 6 cost accounting की सीरीज। और पहला टॉपिक भी किया है standard costing. Standard costing lecture number 1 हमारा इंट्रोडक्शन क्लास था, जिसमें कंप्लीट एक प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कराया था। जिन बच्चों ने लेक्चर नंबर 1 नहीं देखा तो उनको मेरा सजेशन है लेक्चर 1 का कॉन्सेप्ट आप देख के आओगे तो Standard Costing के पूरा कंप्लीट कॉन्सेप्ट ही आपका क्लियर हो जाएगा। आज जो लेक्चर नंबर 2 है आप लोग का ध्यान रखना, जितने भी सम्स की प्रैक्टिस मैं करवा के दूंगा, जितने भी एग्जाम्पल्स की प्रैक्टिस होगा वो कंप्लीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा के दूंगा। और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन रहेगा वो दोनों क्लास की, मतलब रेगुलर वालों की भी बात करूंगा मैं और डिस्टेंस वालों का भी बात करूंगा, क्योंकि दोनों बच्चे साथ में कनेक्ट होते हैं। तो पहला जो स्टार्ट किया गया रेगुलर क्लास कंप्लीट 2002 से लेके मेरे पास 2023 तक का पेपर मेरे पास है, 23 नहीं शायद से 22 तक का पेपर है, देखेंगे जहां तक भी होगा। कंप्लीट क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा के दूंगा, but easy to hard. Sir ऐसा नहीं है 2003 से स्टार्ट कराओ, नहीं, ऐसा इसलिए नहीं करा सकता क्योंकि अपने को क्वेश्चन नंबर 2 थोड़ा आसान क्वेश्चन है, फिर उससे हार्ड, मतलब लेवल इस तरीके से बढ़ाना है, बट कंप्लीट कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस करा के दूंगा, छोटे सम से छोटे एग्जाम्पल से, हर एक बच्चा सेटिस्फाई होना चाहिए, चाहे वो रेगुलर वाला हो या फिर डिस्टेंस वाला हो। चलिए सीधा क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन आप देखो यहाँ पे क्लियर लिखा भी है, कौन से ईयर 2014, रेगुलर क्लास है, डिस्टेंस नहीं है, रेगुलर की बात हो रही है। बहुत आसान पहला क्वेश्चन पिक किया हूं मैं, material from the following particular calculate material cost, price and usage variance. अब जो बच्चे कल की क्लास देख के आए, मैंने यूसेज वर्ड कहीं भी यूज नहीं किया था, इसका मतलब होता है क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, क्वांटिटी वेरिएंस की बात कर रहे हैं, क्योंकि इंट्रोडक्शन क्लास में मैंने क्वांटिटी वेरिएंस की बात किया था। क्लियर है कि नहीं? तो ये कुछ इस फॉर्म में दिया है, मटेरियल दिया है, प्राइस दे के रखा है, स्टैंडर्ड है और ये मेरा एक्चुअल है, ये कॉन्सेप्ट है। तो इसके लिए करना क्या है, आपको एक टेबल बना लेना है। ध्यान रखो हमेशा यही पैटर्न में आपको चलना है। क्लियर? टेबल समझ लो, पहला एग्जाम्पल आपका हो जाएगा।
टेबल हो गया ज़्यादा बड़ा, कोई दिक्कत नहीं, ध्यान से देखो इधर ज़रा। पहला हमारा रहेगा स्टैंडर्ड, पहला आपको क्या लिखना है, स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड में हमेशा ध्यान रखना क्वांटिटी, प्राइस एंड कॉस्ट, तीन टेबल आएगा। नेक्स्ट बात करेंगे एक्चुअल, एंड एक्चुअल में भी सेम यही pattern, quantity, price and cost की बात करेंगे, कोई दिक्कत नहीं किसी बच्चे को। चलिए अब डिटेल लिखते हैं ज़रा क्या बोला गया। स्टैंडर्ड की बात करेंगे वन थाउजेंड, क्वांटिटी की बात करेंगे one thousand, one thousand, price कितना दे के रखा था लिख दिया। एक्चुअल की बात करेंगे नाइन हंड्रेड, रेट की बात मतलब प्राइस की बात करेंगे सिक्सटीन। ये इतनी डिटेल हमेशा हर एक क्वेश्चन में अपने को दिया रहता है। वन थाउजेंड क्वांटिटी, रेट, प्राइस दे के रखा है तो मल्टीप्लाई करके कॉस्ट निकालना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो वन टू ट्रिपल जीरो आ गया, कोई दिक्कत है नहीं होनी चाहिए। नाइन हंड्रेड मल्टीप्लाई सिक्सटीन कर दोगे तो आपका आ जाएगा, कितना आ जाएगा, आई थिंक, uh, फोर्टीन फोर हंड्रेड आएगा। मल्टीप्लाई करके देख लेते क्योंकि बहुत टाइम हो गया टेबल पड़े हुए। तो नाइन हंड्रेड मल्टीप्लाई सिक्सटीन क्या, fourteen four hundred right answer. Clear है कि नहीं, कोई दिक्कत नहीं किसी बच्चे को। चलिए फर्स्ट एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे बहुत आसानी से। पहला बात कर रहे हैं भाई कॉस्ट की, बता दो कॉस्ट में कितना वेरिएंस आ रहा है। सर स्टैंडर्ड सोचा था भाई कितना ट्वेल्व थाउजेंड हुआ है फोर्टीन फोर हंड्रेड, वैसे ही देख के पता चल जा रहा है कि हमारा जो एडवर्स में जा रहा है फेवर में जा रहा है। तो सर इजीली भाई सोचा था ट्वेल्व थाउजेंड, खर्चा हो रहा है फोर्टीन फोर हंड्रेड का, मतलब एडवर्स वाला के, केस बनेगा। तो देखो जरा इधर material, material cost variance, material cost variance का कॉन्सेप्ट है। अब देखो इधर जरा फॉर्मूला क्या सिखाया गया था आपको, स्टैंडर्ड हमेशा आप आगे रखा करो। तो सर बन जाएगा मेरा स्टैंडर्ड कॉस्ट, ध्यान से देखो इधर, standard cost minus actual cost, आप यही बोलोगे ना standard cost minus actual cost, यही बोलने वाले हो। चलिए स्टैंडर्ड कॉस्ट क्वेश्चन का काम खत्म हो गया। स्टैंडर्ड कॉस्ट अगर मैं आपसे पूछूं कितना दिख रहा है, स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना दिख रहा है माइनस एक्चुअल कॉस्ट कितना दिख रहा है, माइनस किया तो कितना आ रहा है टू फोर डबल जीरो, यही कॉन्सेप्ट है। टू फोर डबल जीरो, वो भी किसमें आपको दिख रहा है, एडवर्स वाला केस है आपका, एडवर्स है, एडवर्स का कॉन्सेप्ट है। क्लियर है? I think हर एक बच्चे का यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। नेक्स्ट आप सेकंड चीज क्या बोली गई है, प्राइस की बात किया है, मटेरियल प्राइस वेरिएंस, इसका भी कॉन्सेप्ट आपको बहुत इजी तरीके से क्लियर कराया गया था। किसकी बात हो रही है, ध्यान से देखो, इधर प्राइस की बात हो रही है, तो प्राइस माइनस प्राइस करो, क्या है, standard price minus actual price, standard price minus actual price multiply कराया गया था आपको, ध्यान से अगर याद भी होगा तो। Standard price price minus price किया तो वन के जी का डिफरेंस आएगा ना, और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अपने को एक्चुअल क्वांटिटी से, किससे, एक्चुअल क्वांटिटी जितना यूज हुआ है। प्राइस में क्वांटिटी का लॉजिक या फिर क्या कॉन्सेप्ट है वो मैंने ऑलरेडी आपको करा के दे चुका हूँ। स्टैंडर्ड प्राइस क्वेश्चन में देखो जरा क्या था, स्टैंडर्ड प्राइस कितना था, प्राइस दे के रखा सर, सोचा था हमने बाई ट्वेल्व, लेकिन एक्चुअल प्राइस चार्ज हुआ है सिक्सटीन का। देखो इधर पर केजी कितना सोचा था, हुआ कितना चार्ज सर, फोर सिक्सटीन, भाई फोर पर केजी का डिफरेंस तो वैसे ही आ गया, और मल्टीप्लाई एक्चुअल क्वांटिटी कितना यूज हुआ है, एक्चुअल क्वांटिटी नाइन हंड्रेड, तो मल्टीप्लाई नाइन हंड्रेड, तो कैलसी पे ले लो, ट्वेल्व माइनस सिक्सटीन कर दिया, माइनस सिक्सटीन माइनस फोर वैसे भी आ गया, minus four into nine hundred into nine hundred, तो three six double zero, three six double zero ये आपका आया एडवर्स, ये क्या आ रहा है, एडवर्स आ रहा है। क्लियर है कि नहीं? कॉस्ट हो गया, प्राइस हो गया, और लास्ट आपका कॉन्सेप्ट जो बचा, लास्ट आपका कॉन्सेप्ट है कौन सा, क्वांटिटी को लेके, जिसको यूसेज के नाम से भी जानते हैं। अब जब क्वांटिटी की बात करेंगे तो प्राइस में प्राइस माइनस प्राइस किया तो क्वांटिटी में आप क्या करोगे, क्वांटिटी माइनस क्वांटिटी, मतलब standard quantity minus actual quantity, यही कॉन्सेप्ट था, standard quantity minus actual quantity. और एक बेसिक चीज बताया था कि अगर आपने यहाँ पे एक्चुअल यूज किया है तो इसका मतलब यहाँ पे स्टैंडर्ड यूज करोगे बट प्राइस, क्योंकि वहाँ पे प्राइस के साथ में क्वांटिटी चलता है तो यहाँ क्वांटिटी के साथ में प्राइस चलेगा। ये आपको एक बेसिक हिंट दिया गया था, आपको ध्यान में भी रहे। स्टैंडर्ड क्वांटिटी कितना था, ऊपर कितना आपने सोचा था, क्वेश्चन देखो जरा, स्टैंडर्ड क्वांटिटी कितना है आपका, स्टैंडर्ड क्वांटिटी कितना था वन थाउजेंड, हुआ लेकिन नाइन हंड्रेड है, तो one thousand minus nine hundred क्या हो जाएगा, one thousand, one thousand minus nine hundred multiply standard price आपका क्या है, स्टैंडर्ड प्राइस ज़रा आप देखो, स्टैंडर्ड प्राइस कितना दे के रखा है ट्वेल्व, देख लो ज़रा कितना आ रहा है, ट्वेल्व आ रहा है, माइनस किया हंड्रेड, फेवर में है, आपने क्वांटिटी सोचा था वन थाउजेंड बट यूज हुआ है नाइन हंड्रेड ही, तो वन थाउजेंड क्वांटिटी का बेनिफिट हुआ है, मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ जाएगा वन टू डबल जीरो, और ये आपके फेवर में जा रहा है, क्या है ये आपके फेवर में जा रहा है। इतना होने के बाद आपको बोला गया था कि भाई वेरिफिकेशन भी कर लो, ज़्यादा बेस्ट होगा आपके लिए भी और एग्जामिनर के लिए भी।
वेरिफिकेशन, अपने आंसर एग्जाम में ये वाले टॉपिक आप वेरीफाई कर सकते हो। कैसे, इसका कॉन्सेप्ट आपको बताया गया ना कैसे। मटेरियल, मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, जो कॉस्ट में वेरिएंस आता है उसके पीछे का दो रीजन है, प्राइस है, क्वांटिटी है। तो इसका मतलब दोनों को प्लस करोगे, material price variance plus material quantity, quantity का मतलब यूसेज वेरिएंस। क्लियर है? कॉस्ट वेरिएंस कितना है क्वेश्चन में जरा देखो आप ऊपर, कॉस्ट वेरिएंस कितना है 2400 एडवर्स है, 2400 एडवर्स। ये जरा ध्यान दो, एग्जाम में करके भी दिखा देना आप लोग। 2400 ये एडवर्स का कॉन्सेप्ट है। एंड अगर मैं कॉस्ट प्राइस की बात करूँ, प्राइस कितना आया था आपका, सॉरी प्राइस कितना आया था अपना, प्राइस है 3600, ये भी एडवर्स है, 3600 एडवर्स, ध्यान दो इधर three six, 3600 ये भी एडवर्स है। प्लस करो आप इसमें, क्वांटिटी का कितना था 1200, और ये आपका फेवरेबल है, ये आपका क्या है, फेवरेबल है। क्लियर है कि नहीं है, ये आपके फेवर में है। तो ये देखो एडवर्स मतलब क्या होता है माइनस, और फेवरेबल का मतलब क्या होता है पॉजिटिव। तो दोनों कर लोगे भाई, 3600 माइनस कर दोगे तो आ जाएगा आपका 2400, बट एडवर्स ही आएगा ना आपका। तो ये देखो ज़रा मैच हो गया कि नहीं भाई, ये मैच हुआ कि नहीं हुआ, और ये इक्वल हो जाना चाहिए। इसका मतलब शॉर्ट्स में क्या बोला जा रहा है भाई, शॉर्ट में कि कॉस्ट का जो आंसर आएगा वो दोनों को प्लस करने पे आना चाहिए। अब दोनों का प्लस करके ऐसा नहीं प्लस होगा, दोनों प्लस करना है, ध्यान रखना पॉजिटिव निगेटिव का भी कॉन्सेप्ट आपका चलेगा। ये माइनस है प्लस है, माइनस प्लस का कॉन्सेप्ट आपको पता है सर माइनस ही करना है, और दोनों में से बड़ा जो नंबर रहेगा उसकी साइन आ जाएगी। एडवर्स माइनस में है, मतलब एडवर्स वाला नंबर ज़्यादा बड़ा है तो एडवर्स ही शो करेगा, और यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके से एडवर्स है। तो एग्जाम में ये भी कॉन्सेप्ट आपको करना है, नोट कर लो पहले आप, नोट कर लो इसको, वेरिफिकेशन भी आप लोग करना एग्जाम में, वेरिफिकेशन नोट कर लिया। चलिए ये कॉन्सेप्ट भी नोट करो आप। फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला समझना भी है, याद भी करना, दोनों तरीके से आपको चलना है। चलिए नोट कर लिया आपने, ये क्वेश्चन भी देख लो आप।
चलिए क्लियर है, आई थिंक क्लियर कॉन्सेप्ट होगा। फिर भी किसी बच्चे को आज की क्लास को लेके कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन अगर हो रहा है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके TYBCOM क्लास को चैनल का लिंक शेयर करो ताकि उनको भी इस चैनल से इसी तरीके से Cost Accounting की कंप्लीट बेनिफिट्स मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, जहाँ पे बात करने वाले हैं नेक्स्ट क्लास मतलब लेक्चर नंबर थर्ड के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।